तो आप लोगों में से कई सारे लोगों ने कई बार प्रश्न किया है कि UP triple S C PT की परीक्षा के लिए जो कि 20 अगस्त को होने जा रही है तो इसमें कितने दिनों का करंट पढ़ा जाए। तो मैं आपसे यही कहना चाहूँगा कि पिछले आठ महीने का जो करंट अफेयर है ये आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है और उसमें भी अगर देखा जाए तो ख़ास तौर से फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई और जून, ये जो छः महीने हैं ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। तो देखो, दो पीडीएफ मैं आपको प्रोवाइड करवा रहा हूँ, एक तो आठ महीने का और एक छः महीने का। जो भी आपको जितना भी समय आपको मिले उतने का करंट अफेयर आप पढ़ लो। वैसे आठ महीने का जो करंट अफेयर है, ये जो बुक है ये पर्याप्त होगी अगर इसको आप ठीक से एक बार देख पाओ, रिवीजन कर पाओ। सभी एक्स्ट्रा फैक्ट भी आपको इसमें मिल जाएंगे, पर जो पेजेस हैं, क्योंकि पीडीएफ है तो पेजेस थोड़े से ज़्यादा आपको लगेंगे, लेकिन ये ज़्यादा नहीं होते हैं। बस आपको जो क्या करना है कि बारी बारी से क्वेश्चन आते जाएंगे, उसका आंसर आपको देखते जाना है। एक दो बार अगर आप इसको देख लेंगे तो सारे फैक्ट आपके दिमाग में आ जाएंगे, क्योंकि रेगुलर वीडियो तो आप देख ही रहे हैं और क्विज आप लोग लगाते रहें। इसके लिए प्रैक्टिस सेट जो उपलब्ध है उस पर आप लोग डेली प्रैक्टिस करते रहें, चाहे वो ऑनलाइन प्रैक्टिस हो या फिर आप मार्केट से कोई प्रैक्टिस सेट लेकर आएँ। तो जो ये पीडीएफ करंट अफेयर की, इसको आपको कैसे प्राप्त करना है तो इसकी जानकारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई है। एक लिंक मिलेगा आपको, वहाँ पर आपको क्लिक कर देना है और उसके बाद बस ये जो पीडीएफ है ये आपकी मोबाइल में पहुंच जाएगी और आराम से बैठ के सुकून के साथ घर पर पढ़िए और निश्चित रूप से परीक्षा में आप सबसे बेहतर प्रदर्शन करेंगे। बीएड के बारे में बात करें तो 6 अगस्त यानी कि कल जो प्रवेश परीक्षा होने जा रही है उसमें एक और परीक्षा केंद्र में बदलाव किया गया है और ये जो बदलाव हुआ है वो प्रयागराज के सिरसा स्थित लाला लक्ष्मी नारायण डिग्री कॉलेज के स्थान पर अब उसी क्षेत्र के श्री राम प्रताप इंटर कॉलेज को परीक्षा केंद्र बनाया गया है। बदले परीक्षा केंद्रों के नए एडमिट कार्ड भी जारी कर दिए गए हैं। छात्र लखनऊ विश्वविद्यालय की वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं इसे। हालांकि सभी अधिकारियों और कर्मचारियों को निर्देश दे दिए गए हैं कि यदि छात्र पुराना एडमिट कार्ड लेकर परीक्षा देने पहुँचें तो उन्हें परीक्षा से बाहर न किया जाए। तो यहाँ पर बता दूं कि जो लोग प्रयागराज के सिरसा स्थित लाला लक्ष्मी नारायण डिग्री कॉलेज के स्थान पर दे रहे थे परीक्षा, तो अब उनको नया एडमिट कार्ड डाउनलोड करना होगा या फिर ये जो नया सेंटर बनाया गया है श्री राम प्रताप इंटर कॉलेज, वहाँ पर जाकर उनको परीक्षा देनी है। और देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर यूपी ट्रिपल एस सी की प्रवक्ता भर्ती की प्रारंभिक परीक्षा 26 सितंबर को होगी। जो कैलेंडर जारी किया गया था उसमें इस बात की जानकारी नहीं दी गई थी। जैसा कि आप जानते हो कि प्रवक्ता भर्ती के लिए सिर्फ लिखित परीक्षा होगी, यानी कि प्री और मेंस होगा, इंटरव्यू को हटा दिया गया है और ये ऐसा पहली बार हो रहा है। तो राजकीय आश्रम पद्धति इंटर कॉलेज में प्रवक्ता के 124 पदों पर भर्ती के लिए प्रारंभिक परीक्षा ये कब होगी, तो ये 26 सितंबर को आयोजित की जाएगी। प्रवक्ता के पदों पर पहली बार लिखित परीक्षा के माध्यम से ये भर्ती होगी। इससे पहले उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग सीधे इंटरव्यू के जरिए अभ्यर्थियों का चयन करता था, लेकिन इस बार प्री और मेंस हो गया है। कुल बता दें आपको तो प्रवक्ता के 124 पदों पर विज्ञापन जारी किया गया था। उसमें ऑनलाइन आवेदन की जो प्रक्रिया है वो 19 जुलाई को पूरी हो चुकी है। चार विषयों के लिए जो विज्ञापन जारी हुआ था 124 पद थे, इसमें 50 पद जनरल के थे, अनारक्षित 12 पद ईडब्ल्यूएस के लिए थे, 34 पद अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए था। और अगर विषयवार देखा जाए तो सर्वाधिक 35 पद गणित विषय के, जीव विज्ञान में 33 पद थे, भौतिक विज्ञान में 30 और रसायन विज्ञान में प्रवक्ता के 26 पद थे। तो प्रवक्ता भर्ती की जो परीक्षा होगी इसका उल्लेख जो है कैलेंडर में नहीं किया गया था। तो याद रखिए कि अब ये परीक्षा होने जा रही है 26 सितंबर को। अगर आपने आवेदन किया था तो ये जानकारी आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। और एक सितंबर से परिषदीय स्कूल खोलने की तैयारी चल रही है। देखो, this is not very sure कि एक सितंबर से खुली जाएगा। जैसा कि आप जान रहे हो कि 9, 10, 11 और 12 के लिए जो कक्षाएं हैं वो 16 अगस्त से शुरू हो रही हैं, लेकिन अभी जो परिषदीय विद्यालय हैं कक्षा एक से लेकर आठ तक, उन पर अभी राय ली जानी बाकी है। कोरोना का जो वास्तविक संक्रमण का दौर चल रहा है उसमें ये देखा जाएगा कि स्थिति की समीक्षा की जाएगी और उसके बाद पूरी तैयारी के साथ ये जो विद्यालय हैं वो एक सितंबर से खोले जा सकते हैं। परिषदीय स्कूलों में ग्राम्य विकास और पंचायती राज विभाग की मदद से साफ सफाई, सैनिटाइजेशन, कक्षाओं में स्वच्छता के प्रबंध करने के निर्देश दिए गए थे और मुख्यमंत्री के निर्देश के बाद बेसिक शिक्षा विभाग ने इसकी तैयारी भी शुरू कर दी है। तो सब कुछ ठीक ठाक रहा तो आगे चलकर एक सितंबर से आपके बच्चों के जो स्कूल हैं वो भी री ओपन हो जाएंगे। और ये ज़रूरी भी है, काफ़ी समय से स्कूल बंद हैं, तो जब तक स्थिति है कंट्रोल में तब तक तो थोड़ा बहुत काम धाम चलना चाहिए। और कोरोना की जो तीसरी लहर है वो भी संभावित है, तो यहाँ पर प्रयास ये होना चाहिए कि सोशल डिस्टेंसिंग, मास्क और सारी व्यवस्थाओं के साथ क्लासेस को स्टार्ट कर देना चाहिए। और देखिए, प्रदेश की अट्ठावन हज़ार एक सौ नवासी ग्राम पंचायतों में सिटीजन चार्टर लागू होने जा रहा है। सिटीजन चार्टर का मतलब ये होगा कि सरकारी योजनाएं जो लागू होंगी उसके बारे में आम जनता को जानकारी देनी होगी ग्राम प्रधान को, और उसको पूरा करने के बारे में भी, यानी कि ये जो योजनाएं आएंगी वो कब तक पूरी होंगी इसकी जानकारी भी जनता तक उपलब्ध करवानी होगी। तो सारी बातें अब बिल्कुल पारदर्शिता के साथ होंगी। जैसा कि आप जानते हो कि गाँव में इससे न केवल विकास को गति मिलेगा बल्कि भ्रष्टाचार उन्मूलन का भी यह एक बहुत ही सशक्त अस्त्र बनेगा। ग्राम पंचायतों में सिटीजन चार्टर लागू होने से संबंधित सभी सुविधाएं समयबद्ध रूप से मिलेंगी और इससे क्या होगा कि ये बातें बिल्कुल पब्लिकली होंगी कि कौन सी योजना आपके गांव में लागू होने जा रही है, वो कब तक पूरी हो जाएगी। तो इससे जो भ्रष्टाचार होगा वो लागू नहीं हो पाएगा। मतलब लागू क्या नहीं हो पाएगा, लागू तो <laughs> एनीवे कभी कभी बोलते बोलते। चलो आगे बढ़ते हैं। यूपी बोर्ड के हाई स्कूल और इंटरमीडिएट का रिजल्ट घोषित करने के बाद जो अभ्यर्थी जो हैं परिणाम से असंतुष्ट हैं वो 11 अगस्त तक अपनी शिकायत जो है वो माध्यमिक शिक्षा परिषद से कर सकते हैं।
परिषद सचिव दिव्यकांत शुक्ल ने कहा है कि 11 अगस्त को शाम पाँच बजे तक छात्र छात्राएँ अपना प्रार्थना पत्र जनपद के क्षेत्रीय कार्यालय के ईमेल पर भेज सकते हैं। जनपद का जो क्षेत्रीय कार्यालय है, जो उसका ईमेल है, उस पर एक विज्ञप्ति जारी हुई थी और वो विज्ञप्ति आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, तो वहाँ पर जाकर आप उसे डाउनलोड कर लेना और वहाँ पर संबंधित जो टेलीफोन नंबर है उस पर आप बात भी कर सकते हो और सारी चीज़ें आप जो है ईमेल के माध्यम से भेज भी सकते हो। तो याद रखना इसके लिए जो लास्ट डेट है वो कब है, 11 अगस्त है। और उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की आगामी टीजीटी और पीजीटी की परीक्षाएं जो कि अगस्त माह में होने जा रही हैं, तो इसमें अब ओएमआर पर अंगूठे का निशान भी लिया जाएगा ताकि आगे चलकर जो अभ्यर्थी हैं उनका सही से मैच हो सके, कोई फर्जी अभ्यर्थी किसी के स्थान पर परीक्षा न, न दे सके। तो नकेल पर नकल, नकल पर नकेल, नकल पर नकेल कसने के लिए ये जो व्यवस्था है वो अपनाई जा रही है, ठीक है। तो ये अच्छी चीज़ है और सुरक्षा की जो चीज़ें होती हैं ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होती हैं। माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की परीक्षाओं में दूसरे के स्थान पर परीक्षा देने के कई मामले सामने आए थे। इससे जो मेधावी छात्र हैं उनको निराशा होती है। तो फिलहाल अब ये जो आपका थंबनेल लिया जाएगा ये बड़े काम का रहेगा। और देखो, इलाहाबाद विश्वविद्यालय में असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती भी आने वाली है। 12 अगस्त को इसका विज्ञापन जारी होगा। पहली बार ऐसा हो रहा है जब इसमें लिखित परीक्षा होगी और इसके लिए 12 अगस्त को प्रस्तावित कार्य परिषद की बैठक में अंतिम मुहर लगने के बाद इलाहाबाद विश्वविद्यालय प्रशासन शिक्षक भर्ती के लिए विज्ञापन को जारी कर देगा। कुलपति प्रोफेसर संगीता श्रीवास्तव की अध्यक्षता में हुई बैठक में निर्णय ये लिया गया कि इलाहाबाद विश्वविद्यालय में असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती के लिए क्वालिफाइंग टेस्ट के रूप में लिखित परीक्षा आयोजित की जाएगी। इससे पूर्व अभ्यर्थियों को सीधे आवेदनों की स्क्रीनिंग के आधार पर इंटरव्यू के लिए बुलाया जाता था। यूजीसी रेगुलेशन 2018 के तहत क्वालिफाइंग परीक्षा नेट के पाठ्यक्रम के अनुसार आयोजित की जाएगी और इसके लिए वही अभ्यर्थी आवेदन कर सकेंगे जिनके पास पीएचडी की डिग्री है। और जैसा कि आप जानते हो, इलाहाबाद विश्वविद्यालय में शिक्षकों के कुल पाँच सौ पंचानवे पद रिक्त हैं। इसमें तीन सौ सत्तावन पद असिस्टेंट प्रोफेसर के हैं, एक सौ अड़सठ पद एसोसिएट प्रोफेसर और सत्तर पद प्रोफेसर के हैं। इलाहाबाद विश्वविद्यालय की पीआरओ डॉक्टर जया कपूर के अनुसार असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती की क्वालिफाइंग परीक्षा में सफल होने वाले अभ्यर्थियों के आवेदनों की पूर्व की भांति स्क्रीनिंग होगी और इसी आधार पर अभ्यर्थियों को इंटरव्यू के लिए आमंत्रित किया जाएगा। तो यहाँ पर लिखित परीक्षा के बाद इंटरव्यू भी होगा और अभी इसका विज्ञापन जारी नहीं हुआ है। विज्ञापन जैसे ही जारी होगा हम आपको तत्काल सूचना इसकी दे देंगे। तो फ्रेंड्स, ये थी आज की सारी updates. Thank you so much for watching the video. और देखिए जो आज का करंट अफेयर है उसको भी आप लोग कंप्लीट करते हुए आगे बढ़िए। और इसी के साथ आप लोगों को यहाँ पर थैंक यू बोलते हैं। आप लोग चैनल पर आए, वीडियो को लाइक और शेयर आपने जरूर कर दिया होगा। बहुत बहुत धन्यवाद।